हे गाईज, विलकम और विलकम बाक आज मैं बहुत ही इंट्रेस्टिंग प्रोड़क का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ यह है डॉटन की स्ट्रॉबरी ड्यू क्लेंजिंग बाम यह एक मेकप रिमूवर है और हम लोग इसे डबल क्लेंजिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं अब डबल क्लेंजिंग क्या होता है मैं आपको पहले ये बता देती हूँ तो डबल क्लेंजिंग मतलब अपने फेस को दो बार वाश करना दो अलग-अलग टाइप के फेस वाश या क्लेंजर से जिसमें पहला क्लेंजर ओल बेस्ट होना चाहिए और दूसरा वाटर बेस्ट अब अगर आपको ओल बेस्ट क्लेंजर सूट नहीं करता है तो आप माइसेलर वाटर या रेगुलर क्लेंजर भी यूज कर सकते हैं डबल क्लेंजिंग हम लोग इसलिए करते हैं ताकि हमारे फेस पे जितना भी मेकप, संस्क्रीन, ओल, डर्ट और पॉल्यूशन है यह सब अच्छे से रिमूव हो जाए और हमारा फेस डीपली क्लीन हो पाए डटन की का क्लेंजिंग बाम डटन की के रेगुलर कंटेनर पैकेजिंग में आता है इसमें 70 ml प्रोडक्ट है फर रुपीज 4.99 इसके साथ एक स्पैक्चुला भी मिलता है इसमें mild strawberry fragrance है और यह बिल्कुल भी strong या overpowering नहीं है और इसका smell मुझे बहुत अच्छा लगा दिखने में इसका texture थिक balm की तरह है पर यह drop करते के साथ melt हो जाएगा और इसमें कोई भी beads नहीं है यह full face of makeup कुछ seconds में ही melt कर देता है मेरे eye makeup को भी यह बहुत ही easily और अराम से melt कर दिया मेरे eyes बहुत sensitive है और यह easily sting कर जाते हैं पर यह cleansing balm इतना use करने के बाद भी मुश्किल से एक दो बार ही मेरे eyes को sting किया है makeup melt होने के बाद cleansing balm में पानी add करने से यह milky form में convert हो जाता है इससे product पुरे face पे अच्छे से spread होगा और skin कहीं से खिचेगा नहीं बहुत लोग क्या गलती करते हैं कि damp या wet skin पे cleansing balm यूज़ करने लगते हैं यह सही तरीका नहीं है और यह पूरे makeup को remove भी नहीं करेगा तो हमेशा पहले dry skin पे cleansing balm यूज़ करे और makeup को पूरा melt होने दे उसके बाद ही पानी add करे मेरा makeup melt हो गया है और आपको दिखाना था इसलिए मैं wet wipe से wipe कर रही हूँ हम लोग इसे directly पानी से rinse कर सकते हैं इसको पानी से दोने के बाद face oily या चिपचिपा नहीं लगेगा और इसके बाद हम लोग कोई भी gentle cleanser यूज़ कर सकते हैं यह cleansing balm सारे skin type को suit करता है मेरा skin type oily, acne prone और sensitive है और यह मेरे skin पे बहुत अच्छे से काम किया है अगर आप affordable price में अच्छे quality का cleansing balm सर्च कर रहे थे अपने makeup को remove करने के लिए या sunscreen को remove करने के लिए तो आप मेरे पे trust करके यह dot in key का cleansing balm ट्राइ कर सकते हैं प्रोड़क का link आपको description box में मिल जाएगा वीडियो informative लगी तो like and subscribe for more मिलते नेक्स्ट वीडियो में बाई